Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और Frontier IAS पर। आज की तारीख है 27 जून 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था, द इंडिया स्टोरी नामक पुस्तक किसने लिखी है? इसका करेक्ट आंसर था बिमल जालान। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि अंबुबाची मेला किस राज्य में मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर था असम। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन है आज के सेशन के लिए, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने मध्यम और भारी माल वाहनों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया? करेक्ट आंसर है option number A Delhi. Details देख लो। तो दिल्ली सरकार ने वाहनों के प्रदूषण को रोकने के लिए नवंबर से फरवरी तक दिल्ली में मध्यम और भारी माल वाहनों के प्रवेश पर प्रतिबंध लगाने का आदेश जारी किया। घोषणा के आधार पर यह प्रतिबंध 1 नवंबर 2022 से 28 फरवरी 2023 तक पूरे सर्दियों के मौसम में लागू रहेगा। आमतौर पर मिनी टेम्पो ट्रक जैसे वाहनों पर नवंबर या दिसंबर में साल के अंत तक 15 से 20 दिनों के लिए प्रतिबंध लगा दिया जाता था। ये दोनों पॉइंट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय राजधानी में वायु गुणवत्ता पिछले वर्षों में खतरनाक स्तर तक गिर गई है और सरकार वायु प्रदूषण को रोकने के लिए कई उपाय कर रही है। इसके अलावा पंजाब और पड़ोसी हरियाणा में औद्योगिक निर्वहन, ऑटोमोबाइल उत्सर्जन और फसल अवशेष जलाने के कारण प्रदूषण कण पदार्थ या पीएम 2.5 सर्दियों के महीने में स्तर में काफी वृद्धि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, टैक्टिकल लीडरशिप प्रोग्राम में कौन सा बल भाग ले रहा है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भारतीय वायु सेना। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय वायुसेना टैक्टिकल लीडरशिप प्रोग्राम में हिस्सा ले रही है। टैक्टिकल लीडरशिप प्रोग्राम काहिरा पश्चिम एयरबेस में मिस्र के वायुसेना हथियार स्कूल में आयोजित किया जा रहा है। यह 24 जून को शुरू किया गया था और 24 जुलाई 2022 को समाप्त होगा। भारतीय पक्ष से दो सी सेवनटीन विमान, तीन एस यू थर्टी एम के आई विमान और सी सेवनटीन दल सहित 57 आई ए एफ कर्मी भाग ले रहे हैं। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। टैक्टिकल लीडरशिप प्रोग्राम को नाटो के पायलट स्कूल के रूप में भी जाना जाता है। यह एक अंतर्राष्ट्रीय सैन्य संगठन है जिसका गठन 10 स्थायी सदस्य देशों द्वारा किया गया था, जिसमें Denmark, Belgium, Germany, France, Italy, ग्रीस, स्पेन, नीदरलैंड, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम, उसके अलावा नाटो देश और नाटो के बाहर से आमंत्रित देश शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य ने राहत सामग्री की दूसरी खेप श्रीलंका भेजी? करेक्ट आंसर है option number B, Tamil Nadu. Details देख लो। तो तमिलनाडु से राहत सामग्री की दूसरी खेप यानी सेकंड कंसाइनमेंट श्रीलंका भेजी गई। 67.70 करोड़ रुपए मूल्य की 15,000 मीट्रिक टन आवश्यक वस्तुओं को लेकर एक जहाज तूतीकोरिन बंदरगाह से रवाना हुआ। दूसरी खेप 48.30 करोड़ रुपए के 14,712 मीट्रिक टन चावल, 7.50 करोड़ रुपए के 250 टन मिल्क पाउडर और 11.90 करोड़ रुपए की दवाओं की दूसरी खेप द्वीप राष्ट्र को भेजी गई। एक बयान के अनुसार तमिलनाडु विधानसभा ने उनतीस अप्रैल को श्रीलंका के लोगों की मदद के लिए प्रस्ताव पारित किया। केंद्र सरकार की अनुमति मिलने के बाद राज्य की ओर से 18 मई को चेन्नई बंदरगाह से एक जहाज पर 33 करोड़ रुपए की राहत सामग्री श्रीलंका भेजी गई। तमिलनाडु सरकार ने कुल 123 करोड़ रुपए की सहायता का वादा किया है, जिसमें चालीस हजार टन चावल, जीवन रक्षक दवाएं और 500 टन मिल्क पाउडर शामिल है। बात करें यहाँ पर तमिलनाडु की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है monuments at Mahabalipuram, Chola temples, Nilgiri mountain, railway line. National park में आता है Indira Gandhi national park, Mudumalai national park और Gulf Mannar marine national park. Tamil Nadu की कैपिटल है चेन्नई, गवर्नर है आर एन रवि, सीएम है एम के स्टालिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रेलवे रसद परियोजना यानी रेलवे लॉजिस्टिक्स प्रोजेक्ट के लिए समर्थन बढ़ाने के लिए 245 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को किसने मंजूरी दी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, विश्व बैंक। डिटेल्स देख लो। तो विश्व बैंक ने रेलवे रसद परियोजना के लिए समर्थन देने के लिए 245 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। विश्व बैंक ऋण रेल माल ढुलाई और रसद बुनियादी ढांचे के आधुनिकीकरण के भारत के प्रयासों का समर्थन करेगा। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। बयान के अनुसार भारतीय रेलवे की क्षमता की कमी ने शिपमेंट की गति और विश्वसनीयता को कम करने के साथ-साथ वॉल्यूम को भी सीमित कर दिया है। इस प्रकार रेलवे समय के साथ ट्रकों से बाजार हिस्सेदारी खो रहा है। 2017-18 में बाजार हिस्सेदारी 32% थी, जो एक दशक पहले 52% थी। यहाँ पर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो रेल लॉजिस्टिक परियोजना भारत को सड़क से रेल की ओर अधिक यातायात स्थानांतरित करने में मदद करेगी। इस प्रकार यह माल ढुलाई और यात्री परिवहन को और अधिक कुशल बना देगा। यह हर साल लाखों टन ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन जीएचजी को भी कम करेगा। यह रेलवे क्षेत्र में निजी क्षेत्र के निवेश को प्रोत्साहित करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कितनी कंपनियों ने ओएनडीसी प्रोटोकॉल को अपनाया है और अपने स्वयं के ओएनडीसी संगत ऐप बनाए हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सेवन। डिटेल्स देख लो। तो केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अनुसार सात कंपनियों ने ओएनडीसी प्रोटोकॉल को अपनाया है और अपने स्वयं के ओएनडीसी संगत ऐप बनाए हैं। यह ऐप पायलट चरण के दौरान ओएनडीसी नेटवर्क में कैस्केड लेन देन को सफलतापूर्वक पूरा करने में सक्षम है। नई दिल्ली, बेंगलुरु, शिलोंग, भोपाल और कोयम्बटूर जैसे राज्यों में किराना, खाद और पेय पदार्थ सेगमेंट में कैस्केड लेन देन पूरा किया गया। ओएनडीसी प्रोटोकॉल को अपनाने वाली सात कंपनियों में शामिल है एक बायर साइड ऐप, एक लॉजिस्टिक सर्विस प्रोवाइडर ऐप और पांच सेलर साइड ऐप। यहाँ पर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो ओएनडीसी का मतलब है डिजिटल कॉमर्स के लिए खुला नेटवर्क, यानी open network for digital commerce. Simple terms में बात करें तो ओएनडीसी स्मॉल बिजनेस ओनर्स को अपलिफ्ट करने के लिए एक डिजिटल स्पेस प्रोवाइड करता है। क्योंकि ये प्लेटफॉर्म ओपन नेटवर्क है तो सारे सप्लायर्स और कस्टमर्स बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के इसे इजीली एक्सेस कर सकते हैं। इसे इंडिया में स्टैब्लिश किया गया था और ऐसा माना जाता है कि ये इंडियन ऑनलाइन मार्केट को रेवोल्यूशनाइज यानी क्रांति ला सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत के लिए सुरक्षित कारों को लाने के लिए किस मंत्रालय ने भारत एनसीएपी को मंजूरी दी है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। डिटेल्स देख लो। तो सबसे पहले एनसीएपी की फुल फॉर्म है न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने भारत के लिए सुरक्षित कारों को लाने के लिए भारत एनसीएपी शुरू करने के लिए जीएसआर अधिसूचना के मसौदे को मंजूरी दी। एनसीएपी एक तंत्र प्रदान करता है जिसमें भारत में ऑटोमोबाइल को क्रैश टेस्ट में प्रदर्शन के आधार पर स्टार रेटिंग दी जाएगी। यह प्रोग्राम एक उपभोक्ता केंद्रित प्लेटफॉर्म यानी कंज्यूमर सेंट्रिक प्लेटफॉर्म के रूप में काम करेगा और ग्राहकों को स्टार रेटिंग के आधार पर सुरक्षित कारों का उपयोग करने की अनुमति देगा। कार सेफ्टी स्टार रेटिंग पहले कारों पर दिखाई देती थी। रेटिंग को एसी, फ्रिज और कार में इस्तेमाल होने वाले अन्य इलेक्ट्रॉनिक्स में दक्षता रेटिंग के बराबर किया जा सकता है। इससे ग्राहकों को यह तय करने में मदद मिली कि वे अपने बजट में क्या चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ओएनजीसी विदेश लिमिटेड ओवीएल ने हाल ही में डैश में ड्रिल किए गए कुएं में तेल की खोज की है। करेक्ट आंसर है option number C, Colombia. Details देख लो। तो ओएनजीसी विदेश लिमिटेड ने हाल ही में कोलंबिया में एक ड्रिल किए गए कुएं उराका नाइन में तेल की खोज की। कुएं को 20 अप्रैल 2022 को फैलाया गया था और 10,956 फीट की लक्ष्य गहराई तक ड्रिल किया गया था।
इसमें 10,201 और 10,218 फीट की गहराई पर 17 फीट मोटी तेल असर वाली रेत का सामना करना पड़ा। शुरू में एक इलेक्ट्रिकल सबमर्सिबल पंप ईएसपी के साथ परीक्षण करते समय फ्लूइड लगभग 600 बैरल पर दिन पर बहता था। लोअर मिराडोर प्ले में कुएं में तेल की खोज ने ब्लॉक के उत्तरी भाग में और खोज करने के लिए नए क्षेत्रों को खोल दिया है। इससे पहले ओएनजीसी विदेश ने क्रमशः 2018 और 2017 में इंडिको और मारीपोसा क्षेत्रों के लोअर सैंड प्ले में वाणिज्यिक तेल की खोज की थी। दोनों क्षेत्र वर्तमान में व्यावसायिक रूप से प्रतिदिन 20,000 बैरल तेल का उत्पादन कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत सरकार द्वारा पहले राष्ट्रीय रसद उत्कृष्टता पुरस्कार की मेजबानी किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में की गई थी? करेक्ट आंसर है option number A Delhi. Details देख लो। तो भारत सरकार द्वारा नई दिल्ली में प्रथम राष्ट्रीय रसद उत्कृष्टता पुरस्कार की मेजबानी की गई। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल और वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री सोम प्रकाश ने 12 श्रेणियों में पुरस्कार प्रदान किए। यह पुरस्कार भारत में कई रसद सेवा प्रदाताओं को स्वीकार करने के उद्देश्य से प्रस्तुत किए जाते हैं, जो नवाचार, दक्षता और विविधता प्रदर्शित करने में सक्षम है। पहले एडिशन में 169 एंट्रीज और अवार्ड्स के लिए 12 कैटेगरीज शामिल हैं। अंतिम विचार विमर्श करने के लिए 18 विविध विशेषज्ञों के साथ साथ 9 वरिष्ठ गणमान्य व्यक्तियों की एक राष्ट्रीय जूरी वाली एक विशेषज्ञ स्क्रीनिंग कमेटी बनाई गई थी। नेशनल लॉजिस्टिक्स एक्सीलेंस अवार्ड्स 19 जुलाई 2021 को लॉजिस्टिक्स सेक्टर पर स्पॉटलाइट लाने के लिए लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसी ने डैश नामक अपने पेटेंट स्वदेशी सोलर कुकटॉप का अनावरण किया। करेक्ट आंसर है option number C Surya Nutan. Details देख लो। तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन आईओसी ने सूर्य नूतन नामक अपने पेटेंट स्वदेशी सौर कुकटॉप का अनावरण किया। केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस और आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप पुरी के आवास पर सूर्य नूतन का प्रदर्शन किया गया। सूर्य नूतन एक स्थिर यानी स्टेशनरी, रिचार्जेबल और हमेशा kitchen connected indoor solar cooking है। यह Indian Oil R and D centre Faridabad द्वारा डिजाइन और विकसित एक पेटेंट उत्पाद है। यह सूर्य के माध्यम से चार्ज करते समय ऑनलाइन खाना पकाने का तरीका प्रदान करता है, जो सिस्टम दक्षता को अधिकतम करता है और सूर्य से ऊर्जा का उच्च उपयोग सुनिश्चित करता है। यह एक हाइब्रिड मोड पर काम करता है। सोलर कुकटॉप भारत के CO2 उत्सर्जन को काफी कम करने में मदद करेगा और अपने नागरिकों को उच्च अंतर्राष्ट्रीय जीवाश्म ईंधन की कीमतों से अछूता रखेगा।
सोलर कुक टॉप की शुरुआती कीमत बेस मॉडल के लिए बारह हजार रुपए, जबकि टॉप मॉडल के लिए तेईस हजार रुपए थी। हालांकि पैमाने की अर्थव्यवस्थाओं के साथ यह लागत काफी हद तक कम होने की संभावना है। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए, किस देश ने अपनी V L S R S M missile का सफल परीक्षण किया है? करेक्ट आंसर है option number B, Bharat. Details देख लो। तो भारतीय नौसेना द्वारा एक वर्टिकल लॉन्च शॉर्ट रेंज सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल V L S R S M का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। मिसाइल को उड़ीसा में चांदीपुर के तट पर एक युद्धपोत से लॉन्च किया गया था। मिसाइल प्रणाली को 40 किलोमीटर से 50 किलोमीटर की सीमा पर और 15 किलोमीटर की ऊंचाई पर उच्च गति वाले हवाई लक्ष्यों पर प्रहार करने के लिए डिजाइन किया गया है। सफल प्रक्षेपण हवाई खतरों के खिलाफ भारतीय नौसैनिक जहाजों की रक्षा क्षमता को और मजबूत करेगा। मिसाइल को रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला डीआरडीएल ने पुणे स्थित अनुसंधान और विकास प्रतिष्ठान इंजीनियर्स के अलावा अनुसंधान केंद्र इमारत आरसीआई के समन्वय से विकसित किया है। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो दिल्ली सरकार ने medium and heavy goods vehicle की एंट्री पर बैन लगाने का आदेश दिया है। टेक्टिकल लीडरशिप प्रोग्राम में इंडियन एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया। तमिलनाडु ने श्रीलंका को रिलीफ मटेरियल्स की सेकेंड कंसाइनमेंट भेजी। वर्ल्ड बैंक ने रेलवे लॉजिस्टिक्स प्रोजेक्ट को सपोर्ट करने के लिए यूएसडी 245 मिलियन लोन अप्रूव किया। सेवन कंपनीज ने ओएनडीसी प्रोटोकॉल अडॉप्ट किया और अपना खुद का ओएनडीसी कंपैटिबल ऐप्स बिल्ड किए। Ministry of road transport and highways ने भारत एनसीएपी अप्रूव किया। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड ने कोलंबिया में ऑयल डिस्कवर किया। पहला national logistics excellence awards Delhi में आयोजित किए गए। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने अपना patented indigenous solar cooktop Surya Nutan unveil किया और इंडिया ने अपनी V L S R S M missile को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में प्रथम पुरस्कार जीता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश जी ट्वेंटी की 2023 बैठकों की मेजबानी करेगा? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.